हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Rachna में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपकी उत्तराखंड से संबंधित प्रश्नों की सीरीज चलाई जा रही है, जिसका कि ये पार्ट थर्ड है। दोस्तों, इससे पहले हम दो पार्ट अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वे पार्ट अभी तक नहीं देखे तो वे दोनों पार्ट हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप वहां से वे दोनों पार्ट देख सकते हैं। दोस्तों, शुरू करते हैं आज का आपका पहला क्वेश्चन। तो आज का पहला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो जो उत्तराखंड का नेपोलियन कहा जाता है वो कहा जाता है आपका अजय पाल को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है आपका, प्रसिद्ध वैद्य रामदत्त पंत का उपनाम है। तो प्रसिद्ध वैद्य रामदत्त का उपनाम हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए कविराज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उन्नीस सौ चौवन में हल्द्वानी में माधव औषधालय की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी आपकी माधवानंद लोहनी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यश परिवार खस परिवार कानून किसकी रचना है? तो खस परिवार कानून है आपकी ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा लीलाधर जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उरेडा की रिपोर्ट के अनुसार घराट विहीन जनपद कौन से हैं? तो जो घराट विहीन जनपद है आपके राज्य में वो है आपके उधम सिंह नगर भी है और हरिद्वार भी है। तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गरुड़ मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो गरुड़ मंदिर आपका स्थित है पौड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कण्वाश्रम किन पर्वतों के मध्य बसा है? तो कण्वाश्रम बसा है आपका हेमकूट, हेमकूट पर्वत के भी है और मणिकूट। तो राइट आंसर होगा उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चंद शासकों के समय सौका व्यापारियों से स्वर्ण धूल के रूप में लिया जाने वाला कर कौन सा था? तो वो था आपका ऑप्शन नंबर बी कनक। आप इसे इस तरीके से भी याद कर सकते हैं, सोना का पर्यायवाची होता है आपका कनक। तो व्यापारियों से स्वर्ण धूल के रूप में लिया जाता था आपका कनक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुणादित्य सूर्य मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए अल्मोड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मढ़ का सूर्य मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो जो मढ़ का सूर्य मंदिर स्थित है वो है आपका पिथौरागढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकेट भूमि बंदोबस्त का समय क्या था? तो ये था आपका ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरसठ से अठारह सौ तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा नरेंद्र शाह चित्र संग्रहालय किस जनपद में है? तो ये स्थित है आपका टिहरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता देवलाड़ी का मंदिर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए देहरादून में। किस पवार शासक ने राजगढ़ी को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई थी? तो ये बनाई थी आपकी option number B Prithvi Shah ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गढ़वाल का विनाशकारी भूकंप किस शासक के समय आया था? तो आप सभी को पता ही होगा, ये आया था आपका option number A Pradyumna Shah के समय। इसी का फायदा उठाते हुए आपका गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजगढ़ी नामक स्थान स्थित है। तो राजगढ़ी नामक स्थान स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तरकाशी में। आखिरी क्वेश्चन है आपका आज का, गांधी जी को उत्तराखंड में चल रही कुली बेगार प्रथा से किस उत्तराखंडी ने अवगत कराया था? तो ये कराया था आपका option number D Badridutt Pandey ने। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Okay, thank you.